कि अभी तक जो भी पढ़ा है उसमें किसी को कोई डाउट अभी तक हम जो कर चुके हैं उसमें कोई डाउट किसी को कि नो ओके पिछली क्लास में हम लोगों ने पत पर इचे शुरू किया था लेकिन हमें कुछ प्रॉब्लम आई थी उसमें कि शब्दों को समझने में कि शब्द संग्या शब्द हैं सर्वनाम हैं या विश्वेशन हैं आज हम सबसे पहले वहीं डिसक्स करने जा रहे हैं चीक है सबसे पहले है संग्या संग्या क्या है कौन बताएगा संग्या क्या है नहीं हम किसको कहते हैं डैफिनेशन नहीं मुझे चाहिए परिभाशा नहीं चाहिए अब किसे कोगे कि यह संग्या शब्द है किसे कोगे सुन्दर संग्या लंबा संग्या बूरा संग्या बूरा भावा चक संग्या ओके ओके और वेट और हो गाएगे अच्छा और है ये सब संग्या है है आपने भी बूला था हा बाव उससद्रग्या गून वाचक pén्या गून मछक संग्या है अ कि कि आंचे उसकति पैम जाक्तिक संग्या ओके और बस हम पढ़े थे आपने का था मैं पढ़के आऊंगा आपने मुझे का था कि मैं यह पढ़के आऊंगा हुए नहीं हुए नहीं मतलब मम्मा को मुझे कॉल कर लेते एक चलिए आपको संग्या सरणामिशेशन नहीं आते हैं बाकी लोगों की भी रिवीजन हो जाएगी संग्या क्या है आप इंग्लिश में नेमिंग वर्ड्स कहते हैं यह नाउन कहते हैं सीधी सरल्स पष्ट भाशा में जिन चीजों को हम चू सकते हैं हम देख सकते हैं और हम महसूस कर सकते हैं अगर हम व्याकरन के अधार पर समझें किसी व्यक्ति वस्तु स्थान भाव आदी के नाम को संग्या कहते हैं आप सब आप सबका कोई ना कोई नाम है मैं चौक बोर्ड पंखा दिवार फोटो लाइट खिड़की दर्वाजा इन्हें हम देख भी सकते हैं इन्हें हम चूब भी सकते हैं आपने अभी कहा था बूढ़ा अगर मैं कहते हूं वह व्यक्ति बूढ़ा है तो बेटा यह भी शेशन है चीक है उसके क्वालिटी डिस क्वालिटी के बारे में जो बताता है चीक है अगर हम कहते हैं बुढ़ाप्पा जवानी बच्पन गर्मी घबरहत इन चीज़ों को हम फील करते हैं कि किसी व्यक्ति का बुढ़ा होना उसकी विशेश्ता है कि वह बुढ़ा है लेकिन बुड़ा पा हम उसे देख नहीं सकते हम भुड़ाक़े को तच नहीं कर सकते हैं अ Ali. अगर हम करते हैं अगर आपके पेड़ बोदों को पत्तों को हम हरयाली को टॉच्छ करते हैं किसी व्यक्ति का इमानदार होना उसका गुन है लेकिन अगर हम इमानदारी तो हम इमानदारी को देख नी सकते हैं झाल नहीं होगा संग्या ते किसी व्यक्ति वस्तुस्थान भावादी को संग्या कहते हैं व्यक्ति वांचक संग्या जाती वाचक संग्या भाव वाचक संग्या समूह वाचक या समुदाय वाचक संग्या आग और नेक्स्टिय वस्त वाचक नहीं जл़ sn Um वस्त वाचक पंजाबी में आम द्रख वाचक नहीं द्रख ब्यक्ति संग्या द्रभ्य इंद Kathryn आग अब व्यक्ति वाचक संग्या क्या है जिसके जैसे और कोई नहीं होता मैं हो आप सब इंडिविजिव हैं आपका अपना नाम है आपका अपना नाम है आपके जैसा हुब हूँ सेम और नहीं हमारा स्कूल ऑपना सकूल कोई और नहीं सेम प्रादर नहीं कि जिशेश व्यक्ति वस्तूज्था जिसके ज़सा सेम एज उब और कोई नहीं है वह व्यक्ति वाच अगर इनके लिए में लिखू बच्चे अगर मैं कहते हूं चुन रहा है वच्छ पड़ रहा है और मैं कहते हूं बच्चे पढ़ रहे हैं लड़के सुन रहे हैं, जाती बचे, क्योंकि वह कोई भी हो सकता है, clear, next is भावार्चक्री, मैंने आपको बताया, feelings, जिसे हम देख नहीं सकते हैं, जिसे हम छू नहीं सकते हैं, जिसे हम मैसूस कर सकते हैं, abstract nouns, इंग्लिश में आते हैं, nouns, pronouns, adjectives, are you sure? कुछ समझवनिया या मुझे? ओके, भावाचक्र संगा, जिनने हम मैसूस कर सकते, गर्मी, सर्दी, घबराहट, बुढ़ापा, बच्पन, थकावट, कड़वाहट, मिठास, मानवता, एक मनुष्य है, इंसानियत, एक इंसान है या एक मनुष्य है, देख सकते हैं, चू सकते हैं, जाती वाचक संगे, मनुष्य से मनुष्य होता, मानव से मानवता, clear? उसके बाद समूव आचक से हैं, समुधाई वाचक, collective nouns, पक्षा, आप सब लोगों को अगर मैं कहूं बच्चे, बच्चे बैठ ले हैं, जाती वाचक, पक्षा लगी हुई है, पक्षा, समूव आचक, क्योंकि सब इकठे होगे, ग्रोप बन गया, चाबी, एक चाबी, जाती वाचक, चाबियों का गुच्च्चा, समूव बन गया, collective होगे, गुच्च्च्च्च्च्च्च् एक कूल जाती वाचक, गुल दस्ता, समूव बाचक, या, समुदाए वाचक, ओके, उसके बाद है, द्रव वाचक, द्रव बाचक मतलत, आल दे लिक्विड्स, दूद, पानी, जूस, नहीं अभी लिक्विड्स के बात कर रहे, आल दे लिक्विड्स, आल दे मेटल्स, सोना चांदी थामभा पीतल लोहा ओल्द मेटेरियल्स लकडी कोईला किचन आइटम्स जिनको हम नापते हैं तोलते हैं सोली जिनको हम तोलते हैं लेमन लेंगज में जो गिरती और भिखर जाते हैं आटा दाल चीनी चावल नमक चाइपत्ती किचन आइटम्स जिनको हम तोलते हैं क्लियर वह सब्द्रवे बाचक बस इतना सा है व्यक्ति वाचक जिसके दस और कोई नहीं जाती वाचक जो संपून जाती के बारे में बताएं भावाचक जिसे हम चील कर सकते हैं मैं सूस कर सकते हैं समुव आचक कलेक्टिव जो ग्रुप में हैं द्रवे वाचक द्रवे हैं लिक्विट्स मैटी मैटल्स मैटीरियल्स क्लियर कुछ क्लियर हुआ थोड़ा वहाँ चीक है चले आगे अगे अगे नेक्स चिंस सर्वनाम कौन बताएगा सर्वनाम क्या होगते हैं क्यों बताएगा सर्वनाम क्या है कौन बताएगा कोई भी नहीं किसी को नहीं बताँ पीवा गगंदीप हरमीद नेहर किरतिमा हम जो शब्द संध्या के स्थान पर प्रेयोक किये जाते हैं जैसे आप मैं तुम इस तरह हैं आप बताएगी कुछ आप आप जो शब्द आप फल पड़े हैं आप संध्या शब्द है फल उसके बाद मैंने कहा मेज पर कुछ पड़ा है मतलब मतलब जब हमने संध्या के स्थान पर किसी शब्द अप्योग किया तो वह सर्व नाम है को सर्व नाम के कितने भी हैं कौन कौन से पुरुश्वाचक प्रश्वाचक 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 निश्चायवाचक निश्चायवाचक निज्वाचक और संबंधवाचक ठीक है हुआ पुरुश्वाचक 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 सर्वनाम क्या है जो शब्द किसी व्यक्ति के स्कान पर प्रियोग होते है इसका मतलब क्या है जो शब्द बोलने वाले के लिए सुनने वाले के लिए और जिसकी बात की जाए उसके लिए प्रियोग हों जैसे मैं बोल रही हैं आप सुन रहे हैं वे पढ़ रहे हैं मैं आप वे अपने परसंद के एंगिश में परसंड से किन परसंड परसंड उन्हें हिंदी में क्या करते हैं उक्तम पुरुष अन्य पुरुष चीड है मैं मेरा हमने हमारा हमसे आप आपने तुम तुम्हारा चीड है अन्य पुरुष वे है वे उनका उन्हें उन्होंने यह सब शेख कि यह पुरुष वाचक सर्वना उसके बाद प्रश्न वाचक सर्वना जिन प्रश्नों से जिन शब्दों से प्रश्न पूछे जाने का अच्छा सपोज मैं कहते हूं कितना समय हुआ है कितना प्रश्न वाचक तो यह प्रश्न वाचक सर्वना है किसकी जगा मुझा संग्या लगा कर दिखाओ कितना समय हुआ है इसके जगा को संग्या शब्द लगा कर दिखाओ अपिताज घड़ी में कितना समय फिर कितना तो कितना जिर्ट यह इस लगाओ मैं प्रश्न की जगा पर संग्या शब्द लगां लगेंगा पिताजी कब आये थे अब की जगा मुझे संग्या शब्द लगा कर दिखाओ लगेगा नए बाहर कौन आया है संग्या शब्लगा के दिख्याओ बाहर रोहन来या है बाहर दोबी आयाया है बार दूद्वादा आया है बाहर दादा जी आयाइन है अपने कितने सारे ढेरों संग्या शब्द लगा घडाएं प्रश्णी वाचक सर्वनाम भी यह शब्द होंगे जो संग्या के स्वाटता है यह जैसे क्या कौन किसे घञा कब क्यों नहीं होगा अब क्यों कितना यह संग्या शब्दों को जगा पर अगर आप कहेंगी यह सर्वणाम शब्द हैं तो हम इन प्राश्ण वाचक शब्दों के जगा पर कुई संगय शब्द नहीं लगा सकते हैं कि लिए चले आंगे निश्चे वाचक जब किसी व्यक्ति वस्तू का निश्चित रूप से बोध होता है कि यह हमारी कप्षा है कनफॉर्म्ड यह मेरा पैन है वह उसका घर है कनफॉर्म्ड अनिश्चे वाचक जवं कनफॉर्म्ड नहीं हमें पता है गिलास में कुछ गिर गया कि किसी से पुस्तक हो गई किसी अगर लिखेंगे किस से पुस्तक हो गई तो राश्नवाचक किसी से पुस्तक हो गई पानिश्चे वाचक जब हमें पता चलेगी काम करने वाला अपने आप काम करेगा तुम खुद लिखो खुद ने जवाचक पिता जी अपने आप बजार चले गए अपने आप हुआ है उसके बाद संबंध वाचक पुछ बना दो शब्द लिखे मेंने कुछ बना कुछ बना ये दो शब्द लिखे कुछ बना नहीं बना जिसकी लाठी उसकी भैंस यानि की ऐसे शब्द जो वाक्य में शब्दों का आपस में संबंध बनाते हैं जिसकी उसकी जो सो जैसा वैसा यह है संबंध वाचब सर्व लिए सारे बेद क्लियर हुए कोई डाउट ओनलाइन स्टूडेंट से निडाउट ओनलाइन स्टूडेंट इसमें किसी को कि डाउट है तो पूछ लो बेटा नो एवरीधिंग इस क्लियर तो एवरीपड़ी ओके फाइन चलिए उसके बाद आगे हैं विशेशन कि विशेशन क्या होते हैं हैं जी बोलो अब उसका भेद बता रहे हो जो शब्द संगया या सर्वनान की विशेशता बताते हैं संगया सर्वनान की विशेशता बताने वले शब्दों को विशेशन कहते हैं अभिशेख पुछ बता पाएंगे इसके बारे में कोई उदाहरन बता पाएंगे अभिशेख नो अन्जी वह बुढ़ा है बुढ़ा व्यक्ति गिर गया डिब्बा गोल है वह लंबा है सड़क चोड़ी है पेड उंचा है चीक है यह सब है विशेशन अब विशेशन के कितने भेद हैं कौन-कौन से जो कोई गिंती वाचक लिखेगा न वो टोटली गलत है पंजाबी में गिंती वाचक इंदी में संख्या वाचक परिमान वाचक सार्वनामिक यां सांकेति सबसे पहले गुण बाचक गुण का मतलब यह नहीं कि वह संग्या सर्वनाम के सिर्फ गुणों के बारे में बताएं कि दोश कि रंग कि रूप कि आकार और अवस्था अब गुण वह होश्यार है क्वालिटी है गुन है वह बुद्धी मानें वह मांदा है हां और दोश वह बहिमान है वह मूर्ख है ठीक है रंग मैंने गुलाबी सूट पहना है सूट की विशेशता का है गुलाबी रंग रूप वे सुन्दर है रूप चीक है अकार डिबबा गोल है चीक है सड़क चौड़ी है अकार है कमरा बड़ा है अकार है अवस्था अवस्था मतलब कंडिशन सड़क वो उसका अकार नहीं है वो उसकी अवस्था है कंडिशन है वो उसकी कंडिशन चीक है कि वहां कार धरती रोल है को सिकता अवस्था मतब कंडिशन इस बूढ़ा व्यक्ति गिर गया कैसी बूढ़ा जी बिमार है इस अवस्था में विमारी की अवस्था पूढ़ दोश रंग रूप आकार अवस्था अधिवताने वह श्यव गुण वाचक विशेशन चीक है उसके बाद आगे है संख्या वाचक संख्या का मतलब है काउंटिंग गिंती संघ्या या सर्वनाम जिनने हम गिन सकते हैं जिनने हम काउंट कर सकते हैं वो आते हैं संख्या वांचा बिशेशन okay जैसे आप सब लोग क्लास में बैठे हैं हम गिन सकते हैं बच्चे कामें बच्छह कितने बच्चे आम गें सकते ए 1-2, 3-4 केड ले एक दो तीन चार मार्च जिन चीजों को हम गिन सकते हैं में आती है यह कुछभ बच्चे वेठी जैंगे कुछ हो गया संख्या क्योंकि हम बच्चों को गिन सकते हैं मेज पर एक बोटल बढ़ी है कि एक बोटल नहीं आएगा एक संख्यावचा जणि नहीं लिखेंगे कि बोटल जो है वह संघ्या है चीक है श्री कि के ड़ुदा म corporation The zodan में हजारों लोग थे हजारों क्योंकि हम लोगों को गिन सकते हैं इसलिए हजारों संख्यावाच परिमानवाचक जिसे हम नाप तोल सकते हैं जिसे हम गिन नहीं सकते हैं ऐसे चीजें जिने हम गिन नहीं सकते हैं हम नाप तोल सकते हैं है एक मीटर कपड़े है दो लिटर दूद दो किलो चावल लेकिन अब इसमें कपड़ा दूद चावल इनको नहीं साथ में लेंगे एक लिटर दो मीटर चार किलो यह हैं परिमान वाच विशेश हैं क्योंकि अब दूद कपड़ा पानी यह सब लेते तो वह संग्याएं है इसके आप उनको साथ में नहीं है क्लियर कि इस ट्लियर एब्रीबडी एने डाउट इसके पाद है सार्व नामे किया संकेतिक विशेश अहां ऐसे सर्वनाम शब्द जो संग्या से ठीक पहले लगे हूं और उस संग्या के और इशारा करते हैं वहें बच्चा सो गया हूं वहें बच्चा सो गया हूं अब देखो बच्चा है बच्चा आपने अभी गलत एकजांपल बोली मैं ठीक करते हैं यह ठीक है बच्चा संग्या है संग्या से ठीक पहले सर्वनाम लगा हूं है वह हैं और वह सर्वनाम शब्द संग्या के और इशारा करते हैं ठीक है तो यह बन जाएगा सार्व नामी किया संकेतिक विशेश्चा आप लोग प्लीज इसको रिवाइस दीजिएगा आज हमारी लास्ट क्लास थी एक्जाम्ज से पहले तो प्लीज रिवाइस एवरिटिंग पढ़ते हुए कोई भी प्रॉब्लम आए यूर मोस्ट वेलकम कभी भी कुछ भी पूछिए एमसी क्यूज में सब कुछ है चीक है अच्छे से पढ़िएगा अच्छे से प्रप्रेशन कीजिएगा अच्छे से एक्जाम्ज में अपियर होंगे आफ्लाइन एक्जाम्ज हैं एमसी क्यूज हैं और अच्छे से पढ़िए चीक है थैंक्यू बेटा